स्वामी जी लोग कहते हैं कि आत्मा सुपर्मान तो ये पूरा एपिशोड में आत्मा की बात करना चाहूंगा मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ऐसा बताया जाता है कि आत्मा के तीन इस्तर होते हैं तीन लेवल होते हैं आत्मा के एक ही होती है और जैन दर्शन के नुशार तो हट प्राणी में एक ही आत्मा निवाश करती है और अलग अलग दर्शनों की अलग अलग बाते हैं तो मैं आ जानना चाहता हूं कि वो तीन इस्तर कौन कौन से है आत्मा के और वो तीन इस्तर किस तरीके से कारियरत होते हैं या उनकी क्या क्या केटेगरी है क्योंकि वो तो एक ही है तो एक एक लेवल इस इस्तर पर काम करता है और खास तोब से मैं यह जानना चाहता हूं कि आपने एप अन्य दर्षनों के लिए एक यूनिक जी जो दादा बख्वान की घोज है आपकी घोज है तो आक्रिपया प्रतिष्टित आत्मा पर भी प्रकाश डालें और आत्मा के तीन लेवल के भी बात हमको बतावें किस तरीके से लेवल बनते हैं प्रत किये जा सकते हैं और परमात्म को सबसे उपर का लेवल है वो इस दो की इस तरहों पर किस तरीके से आगे बढ़ करके हम सभी परमात्मा बने वैसा लक्ष बने वैसी हम इस्तती को प्रत करें उसकी नीव डालें किर्पया उसके बारे में पूरा प्रकाश डालें प्रस्तन के लिए धन्यवाद वैसे महापुरुसों ने अनुभों की लेवल से तीन प्रकार की केटेगरी की अवस्ता आदमा की बढ़ा है और तीन केटेगरी की अवस्ता जो है वो विज्यान है मगर अग्यान से उनकी प्रोसेस होती है तो पहला स्वरुप जो हमको देखता है पुरी दुनिया को देखता है वो फिजिकल पॉर्म है जो सबको देखता है अध्यात्मिक परिवासा में सरीव को मिकेनिकल आदमा कहते हैं क्योंकि वो प्रोग्राम से चत्वा है इनके पास और भी freedom नहीं है और mechanical आत्मा का creator, operator, destroyer पुद्रत होता है और वो auto more से चलता है has for the previous work cause program इसको manage करते हैं पुद्रत ये program को suffering करने के लिए भुक्तान के लिए शरीर और संजोग दोनों कुद्रत देते हैं और जन्मत, जीवन, वृत्यों की सभी अवस्ता का management की कुद्रत खती है इसलिए इसको live लगता है तो mechanical आत्मा का है हलांकि वो आत्मा नहीं है मगर आत्मा की हाजरी से ये mechanical process होती है कुद्रत की helps है दुसरा इस्चा है आंदरिक जो बाहर दिखता नहीं है मगर अंदर अंभों में आता है जो हर परिस्चितियों में अंदर मनों मंधन करता है सार निकालता है और हर संज्जुबों का analysis करके क्या होना चाहिए या क्या नहीं होना चाहिए इसकी internal process होती है जो बाहर दिखती नहीं है इसको कहते है लाइव इगो या लाइव प्रतिष्टितात्मा जो नए कर्मों का सर्जन करते हैं मगर लाइव का मतनब चेतन नहीं है और लाइव का मतनब जड़ भी नहीं लाइव का मतनब मिस्रचेत है जो कर्मों का सर्जन करते हैं वो जड़ है और आत्मा की पावर से वो जड़ कर्म चार्ज होते हैं इसलिए कर्म चार्ट करने की प्रत्रिया लाइव प्रतिष्टितात्मा करते हैं जिसका पल गुद्रत इकानूं के आदिन रिजर देखा है तो पहला मिकेनिकल आत्मा, दुसरा मिस्रकेतन पहला मिकेनिकल चेतन, दुसरा मिस्रकेतन, इसमें जड़ और चेतन दोनों का कॉमिलेशन है जड़ की प्रवारु अवस्ता और चेतन का पावर है। और तिसरा है सुद्ध चेतन, मिकेलिकन चेतन, मिस्र चेतन और थर्ड सुद्ध चेतन है। सुद्ध चेतन और मिकेनिकल चेतन की अवस्ता लाई है। अगर प्यार चेतन नहीं है तो मिस्र चेतन भी नहीं है और मिकेनिकल चेतन भी नहीं है। तो यह तीन अवस्ता है सुद्ध चेतन, मिस्र चेतन और मिकेनिकल चेतन। ये तीनों का combination हर इंसान में होता है, मगर ज्यादा तर लोग दो ही अवस्ताओं को जानते या मानते हैं, अनुबहुत तीनों को करते हैं, मानते दो को ही है, सरीव को और आज्मा दोनों को मानते हैं, मिस्र चितन के बारे में ज़्यादा जानपारी लोगों के पास नहीं है, क्योंकि हमारे समाज में लोगों के मादियम से, एजुकेशन के मादियम से दर्मगू के मादियम से यही बताया गया है कि बाहर की अवस्ता में परिणाम भी है और बाहर की क्रियाओं में पुर्शाथ भी है इसलिए इंटर्नल लोग गए नहीं पुर्शाथ भी बाहर है और परिणाम भी बाहर है और अंदर क्या जाने का तो यह सब्जेक्ट दीवी जुड़े आवरत अमुद है मगर वास्तु में तहीं नहीं होता है जो आध्यात्म विग्यान के मादियम से खुली होती है यह जो लाईव इगो है वो अंदर की प्रक्रिया करता है जिसके आधार से नए कर्म वादले की प्रक्रिया होती है और इसका बहुत इंपोर्टन रोल है और आध्यात्म विज्ञान में उसकी बहुत value है क्योंकि जनम्वरण की process भी उनके माध्यम से होती है और जनम्वरण की मुक्ति भी इनके पुर्शार से होती है तो प्रतिष्टित आत्मा या लाइव इवो की बहुत एहमियत आध्यात्म विज्ञान में पताई गई है मगर धर्म के माध्यम से हम प्रकृति और आत्मा दोनों को ही जानते हैं प्रतिष्टित आत्मा के बारे में ज़्यादा जानकारी पुब्लिस नहीं होई है तो यह आध्यात्म विज्ञान के माध्यम से यह प्रतिष्टित आत्मा की बहुत बड़ी values है नए रिवर्थ के भी और जर्म मर्ण की मुक्ति के लिए भी तो आई है हम सब और ज्यादा जानकारी प्राप्त करें आध्यात्म विज्ञान के बारे में ताकि हमारा जिवन भी आध्यात्म दुश्टि से मैं बने और मंगल में बने सुम्मी जी बहुत बहुत धन्यवाद बहुत अच्छी तरह से खुला सा हुआ मिकैनिकल आत्मा जिसको वहिर आत्मा कहते हैं जिसको स्वार्थ की जेत्ना भी लोग कहते हैं और दूसरी आपने बताई कि प्रतिस्टित आत्मा लाइव पीगो जो पुर्शाद करती है उसको पराथ की जेत्ना भी कहते हैं अंतर आत्मा भी कहते हैं परतिस्टा प्योर आ जिसको परमात्मा भी कहा जाता है अभी हम बने नहीं हमारा लक्ष परमात्मा का है पुर्शाट करने के लिए अंतर आत्मा बनना है जो कि अध्यात्य विज्ञान हमको अंतर आत्मा बनाता है विशेश प्रयोगों के द्वारा और रियल कुर्शाट के द्वारा और विकैनिकल आत्मा को हम भुगता है तो स्वाट की चेतना में रहता ही है वो पांच द्रियों के सुख में रहता ही है उसमें तो कुछ कहना ही नहीं है हमें प्रोग्रेस करनी है तो विकैनिकल बोर्ट से स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद बहुत अच्छी तरीके से इवया क्या आपको मालूम होई